और बच्चे लोग कैसे हैं? आज सीखते हैं कुछ नई सी ट्रिक? कई बार हम मार्कीट जाते हैं या ओनलाइन हम कुछ ऐसी चीजें मंगा लेते हैं जिनका एक्चुल में उनका कोई यूज ही नहीं हमें पता ही नहीं होता तो हमें कई बार गलत समान आजाता है या कई बार हमारे समान किचिन में जो जरूरी चाहिए हैं वो नहीं होते तो ऐसे में कुछ ऐसे घर के समान में आपको बता रही हूँ कि हमारे किचिन में होना बहुत जरूरी है अगर आप ऐसा कुछ प्लान कर रहे हो kitchen में आपको समान चाहिए तो ये चीज़ों को आप जरूर notice किजिए ये समान आप जरूर ही नहीं है कि आप online ही खरीदें ये आप कोई local market से खरीद सकते हैं कहीं mall जाते हैं कहीं departmental store पे जाते हैं कोई हमें समान पता होता है कि वो समान हमें खरीदना है तो हमें बड़ी असानी सी हो जाती है तो सबसे पहला मैं आपको बताऊंगी कि ये हमारे पास विसकर है विसकर जो होता है हमारे बहुत काम आता है बहुत सारी ऐसी चीजें जो बीटर से हम बनाते हैं लेकिन बीटर कई बार हमारे पास नहीं होता है तो यह whiskar का होना बहुत जरूरी है तो एक whiskar dannender में जरूर होना चाहिए दूसरी चीज मैं लेती हूँ spatula spatula हमारे kitchen में होना बहुत जरूरी है चाहे छोटा लें बड़ा लें वैसे मेरे हसाब से तो दो होने चाहिए एक छोटा एक बड़ा और कौन सा होना चाहिए ये भी मैं आपको बता देती हूँ, कहीं से भी खरीदे, इससे कोई फरक नहीं पड़ता, मैं कोई प्रमोशन नहीं कर रही, जो मैं किचिन में अपने यूज करती हूँ, वही मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, ये देखिए, स्पैचुला जो होते इस टाइब के होते हैं, एक होता है जो हमारी उसका हैंडल अलग हो जाता है, लेकिन कई बार आपने देखा होगा, उस हैंडल में पानी भर जाता है, अंदर पानी भर जाता है, बद्बू आ जाती है, तो कई बार फंगस आ जाती है, और खास तोर से वो हमें खाने में जब पर नहीं भी हो तो नॉमल जब हम सबजीयां काटते हैं तो बहुत मोटे दातों वाला भी नहीं होना चाहिए वह बहुत ज्यादा शार्प नहीं होता बिना दातों वाला भी जो नाइफ खरीद लेते हैं वो भी शाप नहीं होता जो पतले दातों वाला जो शाप नाइफ होता है हमें वो खरीदना चाहिए उससे आपकी सबजी बड़ी असानी से कटती है और बहुत ही शाप तरीके से कटती है एक और नाइफ है यह है तो आइर बहुत ही बढ़िया है आपको कभी भी देखें मार्कीट में इस ट्याइप का नाइफ तो आप यह जिरूर खरीदें हमारे बहुत काम आता है। अब बारी आती है एक ऐसा प्रॉडक्त जो हमें घर में बहुत काम आता है। बहुत सारी चीजों को हमें ग्रेट करना होता है, तो हमें ऐसा एक खरीदना चाहिए, यहाँ पर स्लाइजर भी है, यहाँ पर बड़ा है, इसे में बहुत छोटा है, जैसे जाइफल वगर हम इससे कर सकते हैं, यह थोड़ा सा बड़ा है, यह थोड़ा और बड़ा है, जब हमें काफी जादा बड़े-बड़े चीज़ें चाहिए होती है, आलू को ग्रेट करना या किसी को भी करना, यह देखिए, उससे थोड़ा छोटा साइज है, तो इसमें हर साइज है, एक ही चीज में काफी सारी साइज के आप ग्रेट कर सकते हो, तो मुझे यह परसनली बहुत पसंद आता है, मुझे यह बहुत ही अच्छा लगता है, और यहाँ पर मैं आपको यह दिखाती हूँ, कभी भी आप इसको थोड़ा सा ओयल लगाएंगे ना, ओयल लगाने के बाद जब आप चीज वगर भी ग्रेट करेंगे, तो कभी भी चिपकेगा नहीं, और इससे साफ करके रखें, स्मेल ना आए, और इसमें जो भी हम करते हैं, फसा न रहें, जिसकी वज़ा से काफी लंबा चलता है, सालों साल चलता है, एक और बात, अगर आपको ये यूज नहीं होता, ये अल्रेडी है, तो ये छोटा जरूर खरी दे, ये देखिए, ये खास्त और से जायफल वगर हम लोग गिस लेते हैं, और ये इसमें छोटा सा स्लाइजर भी है, जिसमें हम अधरक वगर या छोटी-छोटी चीजें भी हम स्लाइज कर सकते हैं, और इसमें जो है ग्रेटर भी है, जैसे हम चाय के लिए अगर अधरक वगर ग्रेट करते हैं, तो ये छोटा सा है, और हैंडी है, कहीं भी छोटी सी जगा में हम रख सकते हैं, कि उसके बाद है हमारे पास चिम्टा यूं तो चिम्टा हमारे पास रोटी सेखने के लिए होता ही है पर अकसर हम लोग इस टाइब के भी चिम्टे या टोम जिसको बोलते हैं वो भी हम खरीद लेते हैं अब ऐसे में हमें क्या होता है कि हमें काफी चीजों को उठाने में बहुत ईजी होता है जैसे आईस उठाते हैं या कोई भी जैसे ढोकला पेस्ट्री उठाते हैं मिरको सबसे जादा बेहत पर्सनल ये वाला पसंद है, ये इसलिए पसंद है क्योंकि ये बहुत छोटा है, कोई भी चीज आप उठाते हो, कुछ पेस्ट्री पे, केक पर कोई भी चीज आप धीरे से रख लेते हो, मुझे बहुत पसंद आता है, इसी तरीके का एक ये है, जि पुड़ी बना रहे हो, जिसमें आपको चाहिए कि ओईल भी बिल्कुल नीचे निकल के निकले, तो ये चीज बहुत ही बढ़िया है, इसको पकड़ के आप निकाल भी सकते हो, और जो भी चीज है वो नीचे जहर जाता है, ओल या चाशनी तो ये बहुत ही बढ़िया शेक कर सकते हैं, बहुत ही बढ़िया होती है, बहुत ही फ्रादी सी काफी बनती है, और बहुत ही अच्छा लगता है, हमारा काम बढ़ा असान हो जाता है, एक ये चमच है, कहने को तो हमारे घर में बहुत सारे चमच रखते हैं हम लोग, पर ये एक ऐसा चमच है, जिसे हम कोई भी चीज ने जैसे हम लोग घुलाब जामुर McMillie तर दही बाइद गूला और या हम रास गूला उटा रहे कई टाइप के बहुत भड़िया-बड़िया मिलते हैं, वो हम खरीद तो लेते हैं, पर कई बार हम उन्हें रफ यूज नहीं कर पाते हैं, और यह जो स्टील के होते हैं, बहुत ही ज्यादा रफ यूज होते हैं, जब भी आपके खराब होते हैं, उन्हें साफ कर दीजे, जब भी मैं किसी के लिए दूद्र रखती हूं तो इस तरीके से डग करते हूं रात को मैं जीरा या मेती दाना जरूर भीका करते हूं यह सब्जा तुकमारी असेट्स मुझे डेली चाहिए होते हैं मुझे पर्सनली बहुत पसंद है अगर आपको भी पसंद है तो जरूर खरी दिया अब आता है एक चौपर चौपर हमारे किचिन में जरूर होना चाहिए वैसे तो हमारे किचिन में मिक्सी होती है हम बहुत सारी चीजें उसमें भी ग्राइड कर लेते हैं पर कई बार अध्रक लसन प्याज जो भी आप सबजी भी रख सकते हो और इसको यहां पर हम अटैज करके सिर्फ धागे को हम इस तरीके से खीशते हैं हमारी सारी चीजें चौप रोजाती है इसमें भी हमें क्या प्रकॉशन लेना चाहिए मैं आपको बतारी हूँ अगर आपने मोटे- काट के डाल दिये तो उससे क्या होता है आपका धागा फटा फट टूट जाता है यह तो यह तो जाएगा बहुत महंगा उता है तो मैं कहूंगी आप से क्या पर्फटर गभटर का खरीदे लोकल मार्केट से 2-300 का मिल जाता है वह आप खरीद दिये कोई बात नी बस उसे तरीके से चलाएं अगर आप मोटा मोटा डाल देंगे जल्दबाजी करेंगे तो धागा टूट जाएगा फिर खराब हो जाएगा टपर्वेल में ये फाइदा होता है कि अगर आपका धागा टूट जाता है तो यह हमारा रिप्लेस होके दुबारा भी मिल जाता है तो कोई तो यह चोईश आपको कौनसा खरीदना यह आप सर्च करके फिरी खरीदिये पर यह परसनली बहुत काम की चीजि़ है उसके बाद हमारे पास किचिन में एक सिजर जरूर होने चाहिए बहुत काम आती है कई बार हमें काम आती है तो एक सिजर का होना बहुत ही जरूरी है चीज के लिए normal scissor भी खरिदते हैं तो उससे भी आपका काम असान हो जाता है। कई बार हरी मिर्च हम घात से नहीं काट पाते, तो हम scissor से काटे, धनिये को काटे, मिर्ची को काटे, तो बहुत ही असान सा काम हो जाते। अब बारी आते हैं एक last जो मुझे बेहत पसंद आता है इस type के product market में मिलते हैं ये देखें ये slicer होता है आप आलू, प्याज इस तरीके से slice कर सकते हैं यहाँ पर आजकल यहाँ पर attachment में ये भी है ये एक्जेस कर सकते हैं आपको कितना पतला चाहिए कितना मोटा चाहिए ये मुझे बहुत पसंद आया था इसलिए मैंने खरीद लिया था ये देखें इसे इस तरीके से हम attach करेंगे यहाँ पर आप इस size का आलू या प्याज डालिए आपको अराम से इसमें कट सकते हैं कई beginners नहीं कर पाते हैं greater slicer से तो ये आपका हाथ भी बचा रहेगा आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी अगर आलू छोटा हो जाता है तो यहाँ पर आप इससे प्रैस करेंगे तो वह छोटा सा छोटा आलू भी आपका slice में कट जाता है यह बहुत ही benefit वाला है इसमें आप ड्राइफरूट भी कर सकते हैं पर ड्राइफरूट के लिए मैंने अक्सर चोटा लिया हुआ है यह ड्राइफरूट लसन अद्रक मैं हाला के इसमें लसन अद्रक नहीं करतीर ड्राइफरूट का सायजुर्क नगता है इट्वालग पर अर्ण वालेफरूट बहुत जादार जाता है इसमें अगर आप slice करतें पर जब कभी आप इसा खरीदने के मूड में होते हैं आपको पता नहीं होता है तो उनके लिए ये मैंने वीडियो बनाया है कैसा लगा आप मुझे कॉमेंट करके जरूर बताएं वीडियो पसंद आये तो लाइक जरूर कीजिए ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए इस चैनल पर अगर नहीं आये तो आपको क्या करना है बच्चों आपको मा के लिए सब्सक्राइब करना है